Hey guys, welcome back to this new video और आज का यह जो वीडियो है वो comparison है between media deck Helio G80 versus Qualcomm Snapdragon 730G ये comparison interesting है, खास है क्योंकि आपको Qualcomm Snapdragon 730G जो है, वो आपको बहुत सारे smartphone में पहले से देखने को मिलता है जैसे कि OPPO RADIO 2 हो गया, Realme X2 हो गया और Samsung का A80 हो गया, ये सारे smartphone में आता है इसके लिए बात करें, अगर Helio G80 तो वो आपको Realme 6i वे देखने को मिल सकता है, so guys इसलिए comparison काफी दो interesting है so आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को लाइक हो, अगर आप चले पे नए तो Helio G80 में launch date है, वो 3rd February 2020 साथ में architecture जो है, वो 12NM fabrication है Octa-Core SOC है और 64-bit architecture को support करती है Snapdragon 730 में जो launch date है, वो 7th April 2019 और यहाँ पे जो architecture आपको देखने को मिलता है वो 8NM fabrication पे देखने को मिलता है जो कि बड़ा difference है Helio G80 से Octa-Core SOC और 64-bit architecture को support करता है तो NM याने की nanometer आपके SOC में जो semiconductor यूज होते हैं, उनका size यह number जितना अधा छूटा होगा, energy efficiency आपकी SOC की उतनी ही अच्छी होगी और आपकी battery life बढ़ती है तो इस मामले में Snapdragon 730G बटर देखने को मिलता है इसके लाभा Helio G80 में अगर हम बात करते हैं CPU याने की center processing unit की है तो Cortex A75 वाले performance वाली core देखने को मिलती है दो max clock speed 2 GHz पे बाकी की 6 कोर आपको A55 efficiency वाले देखने को मिलती है Cortex की max clock speed 1.8 GHz पे Snapdragon 730G में cryo 470 वाला standard यूज होता है जहां पे dual cluster support करता है दो core performance के लिए A76 देखने को मिलती है efficiency के लिए 6 कोर A55 Cortex की देखने को मिलती है max clock speed 2.2 GHz base clock speed 1.8 GHz देखने को मिलती है so यहाँ में CPU की अगर हम बात करते हैं तो आपको latest core A76 730G में देखने को मिलती है और यहाँ पे frequency भी जादा देखने को मिलती है so Snapdragon 730G CPU के मामले में G80 से बहतर है on paper इसके लबे G80 में अगर हम बात करते हैं GPU याने की graphical processing unit की तो Mali का G52 यूज होता है MC2 याने की 2 core वाला G52 यहाँ पे यूज हो रहा है और यहाँ पे 950 MHz की maximum frequency का support देखने को मिलता है Snapdragon 730G में बात करते हैं तो Qualcomm का in-house Adreno 618 GPU यूज होता है और यहाँ पे जो max frequency है वो 825 MHz की देखने को मिलती है So GPU के मावले मैं काऊँ को Mali G52 बेटर आपको देखने को मिलता है in comparison to Adreno 618 So Helio G80 यहाँ पे विन करता है इसके लबे हेलियो G80 में अगर हम modern की बात करते हैं तो 4G LTE modern है और maximum download speed 300 MB per second की support करता है maximum upload speed 150 MB per second की support करता है Snapdragon 730G में Qualcomm का in-house X15 modern use होता है 4G में जो max speed आपको देखने को मिलती है वो 800 MB per second की जो की category 15 को belong करता है और upload में max speed 150 MB per second की जो की category 13 को belong करता है So guys 4G की speed की अगर हम बात करते हैं तो Snapdragon 730G आपको better देखने को मिलता है with higher speed इसके लगा Helio G80 में अगर हम camera के support की बात करते हैं तो dual में 16 plus 16 MP का single में maximum 25 MP का support देखने को मिलता है अगर सारा arrangement आप 30 FPS पे देखना चाहते हैं single में यह आपको 48 MP तक का maximum support तक ले जाएगा अगर यहाँ पे आप FPS count कम कर देते हैं और वो FPS count कम करने के बाद 17 FPS होता है जो कि मैं यहाँ पे थोड़ा सा confused हो जिसको ले के 70 होगा या 22.2 होगा सो अगर आपको पता है तो मुझे comment section बताइए Snapdragon 730G की बात करते हैं तो dual में 22 MP प्लस 22 MP का support करता है single में maximum support 36 MP तक का जाता है अगर आप MFNR प्लस ZSL का support लेते हैं लेकिन MFNR का खाली support लेंगे तो यह single का support आपको maximum 48 MP तक जाएगा और यह सारा arrangement आपको 30 FPS तक देखने को मिलेगा इसके लाब अब बात करते हैं G80 में video capture की तो 2K maximum आपको support देखने को मिलता है with 30 FPS, Full HD वाले video 60 FPS पे आप capture कर पाऊगे Snapdragon 730G में 4 तक के video आप capture कर पाऊगे अब 230 FPS तक 1080p याने की Full HD वाले video 120 FPS पे और slow motion में 720p याने की HD वाले video आप 960 FPS तक capture कर पाऊगे तो यहाँ पे एक बड़ा advantage आपको देखने को मिलता है video capture के मामले में so Snapdragon 730G video capture के मामले में आपको better करते हैं दिखता है Hilo G80 पे अगर हम बात करते हैं display की support की तो Full HD प्लस वाले support देखने को मिलता है max resolution 1080 x 2520 का देखने को मिलता है Snapdragon 730G की बात करते हैं तो Full HD प्लस का support यहाँ भी देखने को मिलेगा लेकिन maximum आपको 2K तक का on device support ही जाता है इसके लगा अगर बात करें external तो externally 4K तक का यहाँ पे support करेगा maximum तो यहाँ पे इस department में अगर बात करते हैं Snapdragon 730G आपको यहाँ भी बेटर देखने को मिलता है LG 80 की अगर हम बात करते हैं RAM के support की तो type है वो है LPDDR4X और maximum RAM का support 8GB तक जाता है 1800 MHz की maximum speed का support यहाँ पे देखने को मिलता है Snapdragon 730G की बात करते हैं तो type same LPDDR4X और maximum 8GB तक की RAM का support आपको देखने को मिलता है maximum frequency 1866 MHz की support करती है LG 80 में अगर हम बात करें storage type की तो यहाँ पे आपको UFS का support नहीं देखने को मिलता है इसके लिए अगर बात करूँ EMC 5.1 का यहाँ पे आपको support देखने को मिलता है Snapdragon 730G की अगर बात करते हैं तो storage में UFS का मिलता है यहाँ 2.1 तक का देखने को मिलता है और EMMC में 5.1 का support देखने को मिलता है G80 में अगर हम बात करते हैं अगर फीचर की तो Bluetooth का 5 Wi-Fi का 5 और Mediatek का Hyper Engine Gaming Technology का support देखने को मिलता है जोकि environment होता है आपका gaming के लिए इसके लागा Snapdragon 730G में Bluetooth का 5 Wi-Fi का 5 और Qualcomm का Gaming Specialized Elite Gaming Feature आपको देखने को मिलता है Helio G80 में अगर आप बात करते हैं Fast Charging की तो Mediatek का Pump Express का support देखने को मिलता है Snapdragon 730G में Fast Charging जो है वो Qualcomm की Quick Charge 4 Plus आपको देखने को मिलती है Helio G80 में अगर हम स्मार्टफोन की बात करते हैं Realme 6 I expected है यहाँ पर अभी confirmation नहीं है Snapdragon 730G की अगर बात करते हैं तो आपको पहले से भी बहुत सारे mobile आपको देखने को मिलते हैं जैसे कि OPPO RAIDA 2, Galaxy A80, Realme X2 यह सारे mobile और इसके लाव अभी आपको अधर mobile भी देखने को मिलते हैं Helio G80 में अगर हम बात करते हैं N2 2 score की तो भाई officially तो नहीं पता है बढ़ यहाँ पे third party sources की माने तो 2,5,000 के approach आपको देखने को मिलता है और Helio G70 का आपको 1,90,000 के approach देखने को मिलता है Snapdragon 730G की अगर हम बात करते हैं तो N2 2 में आपको 2,60,000 के देखने को मिलता है जोगी OPPO Reno 2 में देखा गया था और Geekbench में जो score है वापको single core का 2500 और multi core का 7,000 score देखने को मिलता है So guys यह तो दा comparison between MediaTek Helio G80 वसस कॉल का Snapdragon 730G और यहाँ भी आपने देखा कि इन दोनों के बीच का जो comparison है उसमें almost सारे जो segment में आपको Snapdragon 730G बेटर देखने को मिलता है अगर हम बात करें केवल graphics में इसमें आपको MediaTek के Helio G80 में Mali G52 देखने को मिलता है और Adido का 618 आपको देखने को मिलता है 730G में So यहाँ पे विन करता है बाकी overall अगर देखा है तो सारे segment में आपको 730G विन करता देखता है और यहाँ भी जो इस comparison का जो विनर होता है वो भी Snapdragon 730G होता है So इसके बाद भी अगर आपका कोई confusion है तो मुझे comment section में पूछ सकते है तो फिलाब तो इस वीडियो में इतना ही चले मिलते हैं अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लिजिए आप वीडियो को लाइक भी कर देजिए इतना देख लिए है तो चले मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए गुट बाई